दादा, तो क्या महींद्र भाहुबली के बाद उनके बेटे माहिश मर्दी के राजा बनेंगे? हाल ही में सूर्या की आने वाली फिल्म तंगुवा के निर्माता के ही ग्यानवेल राजा ने एक इंटरव्यू में बाहुबली 3 की पुष्टी करते हुए बड़ा खुलासा किया बाहुबली की दो भाग वाली फ्रेंचाइजी के लिए प्रभास और प्रसिद्ध फिल्म निर्माता एसेस राजा मौली के सहयोग ने भारतिय सिनेमा की गतिशीलता को हमेशा के लिए बदल दिया दोनों भाग बॉक्स ऑन्फिस पर ब्लॉक्बस्टर साबित हुए और उन्हें अपने शांदार वी एफेक्स कहानी पटकठा और सबसे महत्वपूर्ण कलाकारों के प्रदर्शन के लिए व्यापक पहचान और सराहना मिली हाल ही में सूरिया की आने वाली फिल्म गंगुवा के निर्माता के ई ग्यानवेल राजा ने एक इंटर्व्यू में बाहुबली 3 की पुष्टी करते हुए बड़ा खुलासा किया मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक K.A.E. ग्यानवेल राजा ने कहा बाहुबली 3 योजना के चरण में है मुझे इस बारे में पिछले सप्ताह फिल्म निर्माताओं के साथ चर्चा के दौरान पता चला उन्होंने एक के बाद एक बाहुबली 1 और 2 बनाई लेकिन अब वे एक अंतराल के बाद बाहुबली 3 की योजना बना रहे हैं इसके अलावा के E ग्यानवेल राजा ने कहा कि प्रभास, अमिताब बच्चन, कमल हासन और दीपिका पादुकोन अभिनीत कल की 28-98-80 का सीक्वल दो और फिल्मों के बाद रिलीज किया जाए यानवेल राजा ने यह समझाने के लिए सूर्या की सिंगम सीरीज का उदाहरन दिया कि दर्शकों को सीक्वल में फिर से उनका आनंद लेने के लिए किरदारों से जुडने की जरूरत है इसके अलावा उन्होंने खुलासा किया कि सलार 2 भी अपने पहले भाग से उचित अंतराल के बाद रिलीज होगी 2017 में अनुभवी पटकठा लेखक केवी विजेंद्र प्रसाद ने फिल्म के बारे में बात की और बाहुबली 3A की संभावना से इनकार किया इसके अलावा इंडिया टुडे की एक रिपोर्ट के अनुसार प्रभास ने भी भाग 3 की संभावना से इनकार किया था और कहा था हमने बाहुबली की कहानी पूरी कर ली है तीसरा भाग नहीं हो सकता लेकिन बाहुबली की विरासत एक कॉमिक सीरीज और एक टीवी सीरीज के माध्यम से जीवित रहेगी हालांकि ग्यानवेल राजा ने सभी बाहुबली प्रशंसकों के दिलों में उम्मीद जगा दी है और प्रभास को एक बार फिर अपने जादूई ओन स्क्रीन प्रदर्शन से स्क्रीन पर धमाल मचाते देखने के लिए उत्साहित किया है ऐसे इस राजा मौली की बात करें तो वह वरतमान में महेश बाबू के साथ अपने पहले प्रोजेक्ट SSMB-29 में व्यस्त है हालांकि आगामी फिल्म के बारे में बहुत सी जानकारी गुप्त रखी गई है लेकिन कई रिपोर्टों से पता चलता है कि SSMB-29 को एक गलोब ट्रोटिंग साहसिक फिल्म माना जा रहा है